नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये जो है मटकी है। आपको पता है इस टाइम में बर्ड्स की ब्रीडिंग के लिए हम उनके Breeding Setup के अंदर जो है मटकियाँ लगानी शुरू कर दी है। खासकर इन दिनों में जो है बजरीगर काफ़ी ब्रीड कर रहे हैं। मटकी कैसी होनी चाहिए, मटकी लगाते हुए में क्या सावधानी रखनी चाहिए, क्योंकि बर्ड्स देखिए अक्सर जो ब्रीडिंग करता है, यदि आपने उसको एक अच्छा घर प्रोवाइड किया है तो आप ये मान के चलिए आपका जो ब्रीडिंग का जो रिजल्ट्स होगा सक्सेसफुल होगा, यानी आपकी हर मटकी के अंदर आपको जो है अंडा देखने को मिलेगा। और इसमें कुछ चीज़ें या कुछ बातें ऐसी हैं जो कि आपको मटकी लगाते हुए बर्ड्स के बॉक्स के अंदर आपको सावधानी रखनी चाहिए। एक तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि जितने नंबर ऑफ पेयर्स आपने अपने एवेरी के अंदर रखे हैं, उतनी ही जो है पेयर के हिसाब से उतनी ही मटकियाँ, या आप इसको ब्रीडिंग बॉक्स भी कह सकते हो, वो आपके एवेरी के अंदर होने चाहिए। एक मटकी से दूसरी मटकी के बीच का जो डिफरेंस है वो बिल्कुल सिमिलर होना चाहिए, ना कम ना ज़्यादा। कोशिश करनी चाहिए एक ही साइज की मटकी का चुनाव आप पूरे उसमें करें। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आपने कुछ छोटी मटकी कुछ बड़ी, क्योंकि इसमें भी क्या है बर्ड्स आपस में झगड़ा करना शुरू कर देते हैं घर पे कब्जा करने के लिए। यदि एक जैसी सबके घर में मटकियां होंगी तो उसमें आपके झगड़े की आधी समस्या खत्म हो जाएगी। बर्ड्स का एक कब जब ज़्यादा झगड़ते हैं यदि आपके नंबर ऑफ बॉक्सेस कम है या मटकियां कम है, अब बर्ड्स के पेयर ज़्यादा है, तो उस टाइम में क्या होता है कि इनका अपने बॉक्स के ऊपर या मटकी के ऊपर कब्जा करने के लिए आपस में फाइटिंग होना बहुत आम बात है। इसलिए आप एक दो मटकी जो है एक्स्ट्रा लगा करके ही रखिए, आपके ब्रीडिंग पेयर्स के हिसाब से जो मटकी कम नहीं होनी चाहिए। एक मटकी से दूसरी मटकी के बीच में कम से कम 12-12 इंच का डिस्टेंस होना चाहिए, एक एक फुट का आप मान के चलिए डिफरेंस होना चाहिए। जो मेन होता है मटकी के सामने बिल्कुल एकदम जो है आप उसकी परचेज ना रखें, यानी आप ये आपकी मटकी है इसके सामने आपने परचेज रखी जिस पे आपके बर्ड्स आकर के बैठते हैं। उसका रीज़न क्या होता है कि जब परचेज के ऊपर आपका दूसरा बर्ड इस वाले बर्ड्स को देखता है उसके होल के अंदर से, तो और आपका बर्ड्स अंदर बैठा हुआ है, तो दूसरे बर्ड्स को देख करके जो वो आपका बर्ड डिस्टर्ब होता है और वो अंडे पे से उठ करके बाहर आ जाएगा। इसलिए जो परचेज की लोकेशन है वो भी सबसे इंपॉर्टेंट होती है। परचेज आपकी मटकी के मेन गेट के सामने ना होकर के उसे थोड़ा सा हट करके होनी चाहिए। ऊपर से आपको इसको कवर करके रखना चाहिए, आप ये देख सकते हैं। दूसरा, इसके अंदर जो है बेडिंग मटेरियल प्रॉपर होना चाहिए। जैसे आप देख रहे हैं मैंने इसमें इस टाइम जो है इसमें बेडिंग मटेरियल भर चुका हूँ। अब मेन बात आती है कि इसकी लोकेशन या इसमें बर्ड्स का जो एंट्रेंस है वो कैसा होना चाहिए, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। यदि आपने उसको होल को करते हुए यदि कोई आपने दिक्कत कर दी तो आपका बर्ड्स कभी भी प्रॉपर तरीके से उसमें ना तो घुसेगा डर की वजह से, और घुसने के बाद भी यदि उसमें अंडे उसने दे भी दिए तो अंडे देने के बाद अंडों के ऊपर कभी बैठेगा नहीं। देखिए मटकी के दो पोर्शन है, ये हाफ ऊपर है हाफ नीचे है। आपको कोशिश ये करनी चाहिए कि जो मिड पोर्शन है, मिड लाइन है, यहाँ से आपने इसके ऊपर जो है यहाँ से ये पोर्शन इतना जो है इसको कट करके ये बर्ड्स के लिए होल आपको बना देना चाहिए अंदर आने जाने के लिए। उसका रीजंस क्या है कि जब आपने इस कट को आप इतना ऊपर ऊपर लेंगे और आपका बर्ड्स यहाँ से जाएगा, आपका बर्ड जो है नीचे बेस में जा करके बैठ जाएगा। बेस में जाने के बाद आपके बर्ड्स जब इस पोजीशन पर रहेगा तो आपके बर्ड्स को अंदर से बाहर ये नहीं दिखेगा कि बाहर क्या हो रहा है। यदि आप इसको इस तरीके से काट लेते हो कि यदि आप इसको नीचे से काट लेते हो, यानी इसका जो कट है आप इस मिड लाइन से यदि नीचे ले लेते हो, आपका जो बर्ड्स अंदर बैठा हुआ उसको जो है बाहर वाला बर्ड्स आराम से नज़र आएगा और उस बर्ड्स को देख करके बार बार आपका बर्ड्स बेचैन होगा या डिस्टर्ब होगा, उसकी वजह से बर्ड्स कभी भी अंदर अंडों के ऊपर नहीं बैठ पाएगा और अंडे के ऊपर नहीं बैठ पाएगा तो एग्स को इंक्यूबेट नहीं कर पाएगा, तो अंडे में से बच्चा नहीं निकल पाएगा बार बार डिस्टर्ब होने से। इसलिए ये जो एंट्रेंस है ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है इस मटकी की लोकेशन के हिसाब से आपके बर्ड्स के ब्रीडिंग का सक्सेसफुल 100% रिजल्ट आने के लिए इसकी जो एंट्रेंस है सबसे इंपॉर्टेंट होती है। इसलिए जो एंट्रेंस की जो लोकेशन है प्लीज़ आप इसको ज़रूर ध्यान रखिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। डिस्टेंस परचेज का आप देखेंगे कि यदि आप इसको मेंटेन कर लेते हो तो आप ये मान के चले कि 100% सक्सेसफुल रेट आपको अपने बजीगर पे आपको देखने को मिलेगा। बेडिंग मटेरियल प्रॉपर अच्छे तरीके से होना चाहिए उसमें, क्योंकि आपको पता है कि यदि आप इसके अंदर बेडिंग मटेरियल अच्छे से नहीं देंगे, जब अंडे में से बच्चा निकलेगा तो उनके जो है लेग्स में डिफॉर्मिटीज़ होने की, यानी उनकी जो टांगें हैं टेढ़ी मेढ़ी हो सकती है। यदि आपने बेडिंग मटेरियल प्रॉपर अंदर अच्छे से प्रोवाइड किया है तो अंडे में से जब बच्चा निकलेगा तो आप ये मान के चलिए जो उसके लेग्स होंगे वो फैलेंगे नहीं, बिल्कुल सेम प्रॉपर पोजिशन में होंगे। इसलिए बेडिंग मटेरियल इंपॉर्टेंट है, मटकी की जो लोकेशन है सबसे इंपॉर्टेंट है। अब बात आती है कि डाइट की। इस ब्रीडिंग सीजन में आपको बर्ड्स को मैक्सिमम सॉफ्ट डाइट प्रोवाइड करनी चाहिए, क्योंकि जब बर्ड्स छोटे बच्चों को भरवाता है तो यदि सॉफ्ट डाइट खुद से खाता है, बच्चों को भरवाता है, उससे बच्चों की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। कैल्शियम प्रॉपर दीजिए, क्योंकि बच्चों की कैल्शियम रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा होती है। अब बच्चों को सॉफ्ट डाइट उनकी ग्रोथ के लिए ज़रूरी होता है। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया कैसे बजीगर्स के Breeding Setup बनाते हुए आपको किन किन चीज़ों की जानकारी या सावधानी रखनी चाहिए। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।